खबर जलंदर तो हैं जिते पाचपातों राजसाबा मेंबर अते सीनर पाचपा नेता प्रबाचा ने आज जलंदर देवेच एक प्रेस कॉंफरेंस की थी अते इस दुरान उनने क्या के पंचाब दे नगर निकम चोंदे वेच मुख मंतरी कैप्टन अमरिंदर सिंग ने एक तरह देनाल राजनितिक एमरजनसी कोशित कीती हुई है उनने क्या के पाचपा देश वेच पंचायत चोंदों लेके लोग सबा चोंद तक लड़ दी है अते इस समय देश दे 18 राचा देवेच पाचपा दी सरकार है अते किसे भी चोंद वेच इस तरह देनाल सरकारी मिशिनरी इस्तेमाल नहीं हुई जिमें पंचाब दे नगर निगम चोंदे वेच कीती जा रही है पर बादचा ने क्या है के आज पंजाब देवेच नगर निगम चोन देवेच कॉंगरस हर तरां दे नाल विरोधी पार्टिगानों दबा रही है अधे उनने क्या के आज चलंदर वेच ही कई थामाँ थे पाजबा दे वरकराओं थे हमला होया है ताकि ते सरकार चोन नू बारा वजे तो पहला ही निप्रेचाडन अधे प्रशासन दे माद्यम दे नाल बाकी दलानू दबाउन दी कोशिश का रही है उनने मांगी ती है के चोन निर्बक तरीके दे नाल होने चाहिए देने 40 साल से राजनिती में काम कर रहा हूँ बहुत चुनाव देखे हैं और इमर्जेंसी का दौर भी देखा है मैंने लेकिन पंजाब में जो एक इमर्जेंसी लगी हुई है ये पॉलिटिकल इमर्जेंसी है बिना किसी भोषना की अच्छा होता कि अमरेंद्र सिंग जी गोषना कर देते कि मैं पंजाब में नगरी निकाए के चुनाव में मुनस्पल कॉर्परेशन के चुनाव में इमर्जेंसी कर रहा लगा रहा हूँ तो सायद हम समझ जाते विरोधियों को चमकाना धमकाना डराना पुलिस के माध्यम से उनको बिठाना प्रचार करने नहीं देना पर्चे गलत भरवा देना SDM को भगा देना कि इनके पर्चे मतलो ये जाहिर करता है कि पंजाब इस समय सत्रह तारी तक पॉलिटिकल इमर्जेंसी से गुजर रही है ये अच्छी परंपरा नहीं है डेमोक्रिसी लोगतंतर को किल करने का तरीका है और फ्री फेर इलेक्सन ये सोल अफ इंडिया ये भारत की आत्मा है फ्री फेर इलेक्सन गुजरात में भी हो रहा है और हमने पंजाब में स्विकार किया अगर अमरिंदर सिंग जी प्रदमुक्यमंतरी बने जनादेश मिला तो हमने विरोध नहीं किया उनका सिवकार किया सिर जुगा के सिवकार किया इसलिए ऐसा उनको नहीं करना चाहिए फ्री फेर इलेक्सन होना चाहिए